मेरा नाम है माना और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आर्सी मैसप में तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि डवीडियो के डे फर्ष्ट पेपर वीव में होने वाला रोमन रेंज ब्रॉक लिशनर का मैच अब कैंसिल हो जाएगा तो इसी के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में तो वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो में कुछ पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरू कर दीजिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजिएगा तो चलिए वीडियो की सुरुआत करते हैं तो दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि WWE का नेक्स्ट बिग पेपर वीव डे वन होने वाला है और दोस्तों WWE फैंस बहुत जादा Roman Reigns विसेज Brock Lesnar के मैच के लिए excited है और दोस्तों WWE ने भी Roman Reigns विसेज Brock Lesnar के मैच के recording सारी तयारिया भी कर ली है दोस्तों Roman Reigns विसेज़ ब्रॉक Lesnar का मैच बहुत दीजबर जस्त होगा इसमें कोई सक नहीं है लेकिन दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि परिश्टार हमें सोपर नजर नहीं आये थे दोस्तों रिपोर्ड के एकॉर्डिंग WWE ने अपने कई सारे लाइब इवेंट को आप कैंसिल कर दिये हैं और दोस्तों Dave Meltiger के अनुसार WWE के कई सारे लाइब इवेंट से Roman Reigns ने अपना नाम वापस ले लिया है दोस्तों इसके अलावा Dave Meltiger ने Roman Reigns के फ्यूचर को लेकर कई सारी बातों का खुलासा किया दोस्तों Dave Meltiger के अनुसार Dave First पेपर वियू में Roman Reigns vs Brock Lesnar का जो मैच होने वाला है वो खत्रे में है मतलब कि वो आने वाले समय में हमें कैंसिल होते हुए दिख सकता है दोस्तों जैसा कि हम सब जानते भी काफी चौकाने वाली भी हमें देखने को मिल सकती है दोस्तों Dave Meltiger की according अगर Roman Reigns vs Brock Lesnar का मैच Day First पेपर वियू में किसी कारणवस कैंसिल हो गया तो WWE को financially बड़ा जहटका भी लग सकता है और दोस्तों WWE को अपने आगे के बड़े-बड़े plans को रद करना पड़ सकता है ले दोस्तों अगर Brock Lesnar vs Romer ने इसके match के regarding अगर कोई news या update आती है तो आपको चैनल पे पता चल जाएगा तो दोस्तों इसके अलावा अगर आपको वीडियो में कुछ पसंद आया हो तो वीडियो को like जरूर कर दीजिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएग तो thank you मिलते हैं